हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कह सकते हो, पेपर में कटिंग्स निकल रही हैं, पेपर में बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आ रही है उस UPPSC का जो एई का रिक्रूटमेंट है उससे रिलेटेड, ठीक है। तो डिटेल से डिस्कस करेंगे क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है। देखो ये पेपर की कटिंग से इन्फॉर्मेशन है, कोई ऑथेंटिक सोर्स नहीं है मेरे पास। मेरे जो पेपर की कटिंग से जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वही मैं आपको प्रोवाइड कर दे रहा हूँ। मेरे को लगता है आपको बताना ये ज़रूरी है, इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, अपडेट कर देता हूँ। लेकिन मेरे पास इसका कोई ऑथेंटिक प्रूफ सोर्स नहीं है अभी कि ये इन्फॉर्मेशन एकदम करेक्ट है। वैसे पेपर में निकाली इसका मतलब ये नहीं होता है कि करेक्ट ही होगी, लेकिन वैसे ये इसकी बातें चल रही हैं। मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, वो एग्जाम पैटर्न की बात कर रहा हूँ। UPPSC ae का एक कमेटी गठन हुई थी, उस कमेटी में ये डिसाइड किया जा रहा है क्या UPPSC ae का जो पैटर्न है एक पेपर लेके उसके बाद में इंटरव्यू करा के वो सही है या फिर पेपर का पैटर्न है वो चेंज होना चाहिए, ठीक है। तो इन सभी के ऊपर एक कमेटी बैठी थी, उस कमेटी का क्या डिसीजन आया ये अभी किसी को नहीं पता है कि क्या डिसीजन आया। लेकिन हाँ, पेपर के पैटर्न के चेंज करने की बात हो रही है। उसमें क्या हो रहा है, अभी तक एक पेपर होता था, उसके बाद में इंटरव्यू होता था और आपको फाइनली सिलेक्शन मिल जाता था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बेसिस पे। तो इसमें क्या कमी निकल रही थी, इसमें कमी ये आ रही थी कि कोई अगर रिटन टेस्ट में, जो रिटन टेस्ट होता है आपका M O M R type का, उसमें कुछ भी लेना नहीं होता, एक दिन में दो पेपर होते हैं, मॉर्निंग में और इवनिंग के शिफ्ट में, और फिर आपका इंटरव्यू करा के कंडक्ट कराया जाता है। अगर आपके इन दोनों में अच्छे मार्क्स आ जाते हैं रिटन टेस्ट में तो फिर इंटरव्यू का उसमें कोई लेना देना भी नहीं था, ऐसा कुछ होता था। अब क्या होता था, इसमें लोग जिस सेंटर पे आपका पेपर पड़ रहा है उससे जाके सेटिंग कर लेते थे, ठीक है। ये बात आ रही है कमेटी में कि उसमें जाके सेटिंग कर लेते थे और पेपर क्योंकि ज़्यादा हार्ड तो आता नहीं था, ई एस सी के प्रीवियस ईयर उठा के रख देते थे, तो पेपर और लोगों ने ओ एम आर पर खाली गोले सीधे सीधे रूम में जाके कैबिनों में जाके भर भर के सबमिट कर दिए। उन लोगों का सिलेक्शन हो गया था, कमेटी ने यह पाया था। और इंटरव्यू में जाकर थोड़ा बहुत तो प्रिपरेशन कर ही लेता है आदमी, तो इंटरव्यू में जाके ऐसे करके उनको सिलेक्शन मिल जाता था। तो इसी के चलते हुए कमेटी ये डिसाइड कर रही है क्या हम इसमें एक कन्वेंशनल पेपर को रख दें, क्योंकि रिटन टेस्ट में अगर ओ एम आर टाइप की होगी तो उसमें तो सीधे सीधे चीटिंग हो जाएगी, लेकिन रिटन टेस्ट होगा जिसमें हम लिखने वाला पेपर देंगे, जैसे एस एस सी जे ई का होता है और U P S C E S C वाला होता है, इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम, उसमें एक कन्वेंशनल पेपर होता है जो आपको लिखना होता है, ऐसा नहीं है एम सी क्यू टाइप का पेपर नहीं होता है, कन्वेंशनल क्वेश्चन आते हैं। अगर ऐसा वाला पैटर्न रख दें तो उसमें चीटिंग के चांसेस कम है, ऐसा विभाग का कहना है, ठीक है। यही इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। असिस्टेंट इंजीनियर की बात कर देता हूँ। At the same time assistant engineer और UPPSC polytechnic lecturer same ही पैटर्न होता है, तो अगर इसका चेंज होगा तो उसका भी चेंज होगा, ठीक है। मतलब एक ही जैसा पैटर्न है तो दोनों का चेंज होगा अगर एक का चेंज हुआ तो। लेकिन अभी कुछ भी डिसाइडेड नहीं है, केवल और केवल ये अभी कमेटी बैठी है उस पर डिसाइड किया जाएगा कि क्या होने वाला है, ठीक है। चलो मैं कटिंग दिखा देता हूँ, पेपरों में कटिंग निकल रही है, देखो यहाँ देख भी सकते हो। उत्तर प्रदेश सेवा आयोग सहायक अभियंता एई भर्ती परीक्षा का पैटर्न बदलने की आशंका है, इसे लेकर इंजीनियर के छात्र परेशान हैं। बड़ी संख्या में छात्रों के आयोग के अध्यक्ष को पत्र भेजकर भर्ती का कैलेंडर में शामिल करने और वर्तमान पैटर्न पर ही परीक्षा कराने का अनुरोध किया है। Graduate engineer student welfare association के अध्यक्ष यानी कि गैसवा दीपक सिंह का कहना है कि सहायक अभियंता भर्ती परीक्षा पैटर्न 2019 के बदलते हुए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर आधारित प्रारंभिक परीक्षा और साक्षात्कार के चयन शुरू की थी, ठीक है। मतलब इसका सीधा सीधा वो है इंजीनियरिंग, यहाँ पे लिख रखा है graduate engineering graduate engineering student welfare association, यानी कि गैसवा। गैसवा आपको नहीं पता है तो बता देता हूँ भैया, ये एक सोसाइटी है जो कि इंजीनियर्स के वेलफेयर के लिए काम कर रही है, जहाँ पर बी बी टेक में जो जेई में बी टेक एलिजिबल नहीं है तो उनको एलिजिबल कराने की कोशिश भी करा रहे हैं। बहुत सराहनीय काम है इनका, ठीक है। तो भाई साहब उन्हीं की तरफ से एक क्वेश्चन उठाया जा रहा है कि भाई साहब ऐसा मत करो, प्रीवियस जो पैटर्न है उसी के बेसिस पे कर दो। तो कमेटी का गठन हुआ है और देखो दूसरे भी पेपर में कटिंग है, यहाँ पर भी देख सकते हो। परीक्षा दिखा देता हूँ मैं थोड़ा सा जूम करके। परीक्षा उत्तर प्रदेश की सेवा आयोग यहाँ पे ही लिख रखा है, सब जगह वही इन्फॉर्मेशन है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे चेंजेस कराने की कोशिश की जा रही है। अगर आप देखो आपको भी लगता है कि भाई साहब ऐसा नहीं होना चाहिए, पेपर पैटर्न चेंज नहीं होना चाहिए, तो भाई साहब आप भी मैसेज कर सकते हो, मेल कर सकते हो UPPSC के साइट पे जाके, ठीक है, उनको एक पर्सनली मेल कर सकते हो। तो इससे थोड़ा सा उन पर एक प्रेशर क्रिएट होगा, और तो कुछ ज़्यादा होता नहीं है, ठीक है। प्रेशर क्रिएट होगा, शायद वो कंसीडर कर लें, ठीक है। तो आई थिंक ये एक पैटर्न चेंज होने की बात चल रही है। इसमें पेपर का पैटर्न चेंज होता है, क्या होता है अभी इसका कोई फर्दर अपडेट नहीं है। कैलेंडर में भी शामिल करने की बात करेंगे, जैसे UPPSC ae का जो UPPSC का जो कैलेंडर आता है हर साल, जिसमें नॉब जॉब्स के बारे में लिखा होता है कि भाई साहब इस टाइम पे आपकी ये जॉब क्यूरी कराई जाएगी, यहाँ एग्जाम होगा, उस कैलेंडर में भी बात की जा रही है कि भाई साहब उसमें भी हमारी जो एई की वैकेंसीज हैं उनको शामिल कर लो, या फिर UPPSC polytechnic lecturer की जो वैकेंसीज आने वाली हैं 2023 की, उनको भी शामिल कर लिया जाए। तो ये भी गैसवा का एक मांग उठाई है उन्होंने। तो आई होप आपको कुछ ना कुछ इस इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अभी देखो मैं कुछ भी नहीं बता सकता कि आपकी वैकेंसीज कब आने वाली है, क्या आने वाली है। जैसे भी कोई अपडेट आएगी मैं आपको बता दूंगा। मैंने पहले बोला था आपको कि दिसंबर के लास्ट तक आ जाएंगी, लेकिन अभी तक तो मुझे नहीं लगता है कि अगले दो तीन महीने में भी आने वाली हैं, ठीक है। जैसे कोई अपडेट होगी मैं बता दूंगा आपको। आई होप आपने पूरा इन्फॉर्मेशन करेक्ट ले ली है, और जो भी भाई साहब हो रहा है सपोर्ट किया करो स्टूडेंट्स को, जिससे कि स्टूडेंट्स आप स्टूडेंट्स कमेटी की जो भी कम्युनिटी है उन सबको बेनिफिट होगा। एक के करने से ऐसा कुछ नहीं। जैसे कि आपने पता ही होगा डी डी ए जे ई में केस किया था तो कोर्ट ने ये आदेश दे दिया भैया जिस जिसने पिटीशन दायर की है केवल उन्हीं उन्हीं को अलाउ किया जाए, ठीक है। इसीलिए मैं बोलता हूँ जितने भी लोग हैं सारे हेल्प किया करो एक दूसरे की, इररिस्पेक्टिव आप किस ब्रांच से हो क्या हो, क्योंकि भाई साहब अगर एक एक आप सपोर्ट नहीं करोगे तो आपके मुहिम में कौन सपोर्ट करेगा आपको, ठीक है। तो बस अभी वैकेंसीज का कोई भी अता पता नहीं है, लेकिन हाँ एग्जाम पैटर्न चेंज होने की बात चल रही है, लेकिन आप पढ़ाई करते रहो। और आपको देखो ऐसा तो कुछ है नहीं कि कहीं जाके कुछ करना है, आप सपोर्ट कर सकते हो डिजिटली। अगर आप फिजिकली प्रेजेंट नहीं हो सकते हो तो डिजिटली सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप आपको सब कुछ पता चल गया। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।